क्या आपका बच्चा भी पढ़ाई में कमज़ोर है? क्या आप भी अपने बच्चे का कंपैरिजन पड़ोसी के बच्चे या किसी फैमिली वाले के बच्चे से करते हैं? अगर हाँ तो दोस्तों यह वीडियो आप ही के लिए है, इसे अंत तक जरूर देखें। तो सबसे पहले तो मैं हर पेरेंट से ये कहना चाहती हूँ कि कोई भी बच्चा कम नहीं होता, हर बच्चे में कुछ ना कुछ टैलेंट ज़रूर होता है। तो दोस्तों मैं एक टीचर हूँ और एज ए टीचर मैं आपको ऐसे ही एक बच्चे की कहानी बताती हूँ जिसे लोग मंदबुद्धि कहते थे। कैसे एक मंदबुद्धि बच्चा सदी का सबसे बड़ा वैज्ञानिक बना। तो हाँ दोस्तों, आप जान चुके होंगे कि हम यहाँ किसकी बात कर रहे हैं। तो वह थे दुनिया के मशहूर साइंटिस्ट albert einstein की। तो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना channel S T C for you. तो दोस्तों, जब albert einstein का जन्म हुआ था तो उनका सर का वजन सामान्य बच्चों की तुलना में अधिक था और चार साल तक तो उन्होंने बोलना भी नहीं सीखा था। जब उन्हें स्कूल में डाला गया तो उनके टीचर उन्हें एक मंदबुद्धि बच्चा समझते थे। उन्हें स्कूल जाना बिल्कुल पसंद नहीं था क्योंकि उनका मानना था कि स्कूल में समझाने से ज़्यादा किताबी ज्ञान रटना सिखाते हैं। बार बार अध्यापक द्वारा मंदबुद्धि कहे जाने पर उन्हें यह एहसास हो चुका था कि उनकी बुद्धि सामान्य बच्चों की तुलना में कम है। उन्होंने अपने टीचर से पूछा कि वह अपनी बुद्धि का विकास कैसे कर सकते हैं, तो उनके टीचर ने कहा, अभ्यास। अभ्यास ही सफलता का मूल मंत्र है। हाँ दोस्तों, practice make a man perfect. और इस बात का उन पर इतना गहरा प्रभाव पड़ा कि उन्होंने ये दृढ़ निश्चय कर लिया था कि एक दिन वह सबसे आगे बढ़कर दिखाएँगी। और अपने कठिन परिश्रम और अभ्यास से उन्होंने मैथ और फिजिक्स में महारत हासिल कर ली थी। और आज फोर्टीन्थ मार्च यानी उनके जन्मदिन को हम जीनियस डे के रूप में मनाते हैं। तो दोस्तों, सफल होने के लिए केवल जिज्ञासा होनी चाहिए। तो हर बच्चे में टैलेंट होता है, बस चाहिए तो एक अच्छे अभ्यास की और एक अच्छे टीचर की। तो इसी पे मैं आपको दो लाइन कहना चाहती हूँ। कभी ना कहो कि दिन अपने खराब है, कभी ना कहो कि दिन अपने खराब है, समझ लो कि हम कांटों से घिरे गुलाब है। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और जीने का मजा भी आएगा। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि दोस्तों एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है और आपके एक लाइक से हमें motivation मिलता है। तो प्लीज़ हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक ज़रूर करें।